बच्चों, स्वागत है आपके अपने यूट्यूब चैनल Kanhaiya classes पर। जी हाँ, इस वीडियो में हम आपको समझाएंगे कि आप गद्यांश को पढ़कर और उससे संबंधित प्रश्नों के उत्तर आप कैसे लिखेंगे। इस वीडियो में हम आपको विस्तार पूर्वक समझाएंगे और लिखना भी बताएंगे कि आप परीक्षा में जाकर कैसे लिखेंगे। अगर आप हमारा पूरा वीडियो एक बार देख लेते हैं तो आप बहुत ही आसानी से लिख देंगे। यानी कि सबसे पहले क्या करते हैं, जो गद्यांश दिया होता है उसको ध्यान से पढ़ते हैं, उसके बाद उससे संबंधित जो प्रश्न दिए होते हैं उनको हल करते हैं। तो सबसे पहले गद्यांश को पढ़ेंगे तो पढ़ेंगे, इसमें लिखा है, मातृभूमि पर निवास करने वाले मनुष्य राष्ट्र का दूसरा अंग है। पृथ्वी हो और मनुष्य न हो तो राष्ट्र की कल्पना असंभव है। पृथ्वी और जन दोनों के सम्मिलन से ही राष्ट्र का स्वरूप बनाते हैं। जन के कारण ही पृथ्वी मातृभूमि की संज्ञा प्राप्त करती है। पृथ्वी माता है और जन सच्चे अर्थों में पृथ्वी का पुत्र है। तो इस गद्यांश को सबसे पहले क्या करेंगे, ध्यान से पढ़ेंगे। अब क्या करेंगे, जो इससे संबंधित प्रश्न है अब उनके हम आपको उत्तर बताएंगे कि आप कैसे लिखेंगे। तो पहला प्रश्न है, पाठ का शीर्षक और लेखक का नाम लिखिए। यानी कि ये किस पाठ से लिया गया है, ये गद्यांश किस पाठ से लिया गया है, उस पाठ का आपको नाम लिखना है और इस पाठ को किसने लिखा है उस लेखक का आपको नाम लिखना है। तो इसमें लिखेंगे, पाठ का शीर्षक है राष्ट्र का स्वरूप, यानी कि पाठ का नाम क्या है, राष्ट्र का स्वरूप। लेखक का नाम है वासुदेव शरण अग्रवाल। तो पहला जो प्रश्न है इसमें आपको सिर्फ दो चीज़ें लिखना है, पाठ का नाम और लेखक का नाम। अब दूसरा प्रश्न है, राष्ट्र की कल्पना कब असंभव है? राष्ट्र की कल्पना कब असंभव है? तो यहाँ पर देखिए, पृथ्वी हो और मनुष्य ना हो तो राष्ट्र की कल्पना असंभव है। तो इसका उत्तर लिखेंगे, मनुष्य के बिना राष्ट्र की कल्पना असंभव है। यानी कि अगर मनुष्य नहीं है तो राष्ट्र की कल्पना नहीं की जा सकती है। अब तीसरा प्रश्न है, पृथ्वी और जन दोनों मिलकर क्या बनाते हैं? तो इसका उत्तर होगा, पृथ्वी और जन दोनों मिलकर राष्ट्र का स्वरूप बनाते हैं। यहाँ पर देखिए लिखा हुआ है, पृथ्वी और जन दोनों के सम्मिलन से ही राष्ट्र का स्वरूप बनाते हैं। यानी कि पृथ्वी और जन मिलकर क्या करते हैं, राष्ट्र का स्वरूप बनाते हैं।
अब चौथा प्रश्न है, पृथ्वी कब मातृभूमि की संज्ञा प्राप्त करती है? तो यहाँ पर देखिए लिखा हुआ है, जन के कारण ही पृथ्वी मातृभूमि की संज्ञा प्राप्त करती है। तो अब इसका उत्तर लिखेंगे, जन के कारण ही पृथ्वी मातृभूमि की संज्ञा प्राप्त करती है। अब क्वेश्चन नंबर पाँच है, रेखांकित अंश की व्याख्या कीजिए। तो देखिए गद्यांश में ध्यान से, तो यहाँ पर रेखांकित अंश की व्याख्या करना है। पृथ्वी माता है और जन सच्चे अर्थों में पृथ्वी का पुत्र है, यानी कि परीक्षा में जो गद्यांश दिया होगा उसमें रेखांकित अंश जितना होगा उसकी आपकी व्याख्या लिखना होगा। तो यहाँ पर लिखा है पृथ्वी माता है और जन सच्चे अर्थों में पृथ्वी का पुत्र है, यानी कि पृथ्वी भी हमारी माँ के समान है। पृथ्वी माता है यानी कि लिखेंगे पृथ्वी भी हमारी माँ के समान है और जन सच्चे अर्थों में पृथ्वी का पुत्र है, यानी कि जो हमें अन्न देती है और हमारा पालन पोषण करती है। यानी कि इसका अर्थ लिखेंगे पृथ्वी भी हमारी माँ के समान है जो हमें अन्न देती है और हमारा पालन पोषण करती है। तो यहाँ पर इसका उत्तर लिखेंगे, पृथ्वी भी हमारी माँ के समान है जो हमें अन्न देती है और हमारा पालन पोषण करती है। तो बच्चों, इस वीडियो में हमने आपको बताया कि आप गद्यांश से संबंधित प्रश्नों के उत्तर आप कैसे लिखेंगे। इस वीडियो में हमने आपको बहुत ही आसान तरीके से लिखना समझाया है। अगर आप हमारा पूरा वीडियो एक बार देख लेते हैं तो आप बहुत ही आसानी से लिख देंगे। तो बच्चों, अगर हमारा वीडियो आपको अच्छा लगे तो इसे लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर करें। मिलते हैं अगले वीडियो में नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।